इमीनिया के अस्टार विकेट की पर बलेबाज रिसपंद की वापसी को लेकर ताजा अपडेट सामने आ गया है रिसपंद को बहतर इलाज के लिए इंग्लेट भेज़ा जाएगा BCCI की कोशिशे की रिसपंद पूरी तरह से ठीक होकर IPL में वापसी कर पाएंगे ताकि उनके T20 World Cup में खेलने की संभावना बढ़ जाए इसे पहले मोहमस समी और सुरिय कुमर यादो को भी इंग्लेट भेजने का फैसला किया है दक्षिन अप्रिका दोरे से ही समी और सुरिय कुमर यादो टकने की चोट से समसिया से जूज रहे है मैदान पर तेजी से वापसी करने की कोशिज में जुटे रिसरफपंद इंग्लेट जाएंगे मार्च के अंत में सुरू होने वाले इंडियन प्रिमियम लीग के सतरवे सीजन में रिसरफपंद की वापसी की पूरी संभावना है रिसरफपंद दिसंबर 2022 के बाद से ही किर्केट के मैदान से दूर है दिसंबर 2022 में हरी दवार जाते हैं रिसरफपंद का एक्सिडेंट हो गया था और उन्हें काफी गंबिर चोट आये थी पंद का मुंबे के होस्पीटल में 45 दिन का इलाज चला था एक्सिडेंट के बाद पहली बार आईपियल के दौरा रिसरफपंद पबलिक के बीच नजर आये हलांकि उस वक्त पंद को चलने में काफी तकलिफ हो रही थी इसके बाद काफी महिनों तक रिसरफपंद ने नेशनल किरकेट एकडेमी में फिटनेस पर काम नहीं किया